जयो हिन दोस्तों स्पा क्या है? स्पा में क्या होता है? स्पा की शुरुवात कैसे हुई? अगर स्पा में मसाज करवाते समर्ट पुलिस रिट पर जाए तो कैसे बच सकते हैं? क्या कानून स्पा में जाना अवैद है? आये इसके के बारे में विस्तार से समझते हैं स्पा जिल चिकित्सा से संबंधित है गर्म पानी के छरने वाले सेर गाहों सहीत वह स्थान जहां चिकित्सा उपचार की पेशकश की जाती है स्पा कहलाता है क्या स्पा और मसाज पार्लर अमीर घरों के लड़के लड़कियों के वहां पर काम करने वालों के साथ अपनी काम वासना पूरी करने जाते हैं किसी भी स्पा और मसाज पार्लर में आप किसी के साथ संबंध नहीं बना सकते क्योंकि यह कानून के खलाफ है आप जो स्पा और मसाज वालों को फीस देते हों उससे आपको स्पा और मसाज की सर्विस मिल जाती है हालाके मसाज करवाते समय उतेज नहां होती है फिर चाहिए वेंस्ठरी हो या पूरुस लेकिन आप किसी के साथ संबंध है नहीं बना सकते हो तो अगर आपको मसाज करवाते समय उतेज न होती है तो आप प्राइविट बातें करके उन्हें अपने घर पर या कहीं और बुला कर उनके साथ संबंद बना सकते हो इसमें दोनों की रजामंदी होनी चाहिए यह स्पा के असली नियम लेकिन आज इसमें कुछ और ही हो रहा ह तो अब आप समझ गए होंगे इंडिया में जितने स्पा हो फ्हमते हों वेल सारे वैद होते हैं तो आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है आप किसी भी स्पा में जा सकते हैं और मसाज करा सकते हो लेकिन आप जिस स्पा में गए हो अगर वहां कुछ और ही चल रहा हो जैसे कुछ ऐसे स्पा देखे गए हैं जहां स्पा के अलावा लड़कियों के साथ शारिडिक संबंध बनाने का ओफर भी दिया जाता है बस आपको उन्हें कुछ का पैसे देने होते हैं फिर स्पा के बाद आप उनके साथ संबंध भी बना सकते हो तो आप जब भी श्पा करने जाएं तो एक बार स्पा के बारे में जानकारी निकालने के बाद ही जाएं नहीं तो कभी मत जाना दोस्तों हमारी वीदियो आपको कैसे लगी प्लीज कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं ऐसी दे चस्प अमेजंग वीडियोज देखने के लिए मेरी यूट्यूब चैनल एमजी एक्जाम करेकर को सब्सक्राइब करें धन्यवाद शब्बा खेर